ग्यान वापी केस में हिंदू पक्षम बड़ा फैसला आया है जिला जज ने व्यास जी तैखाने में व्यास परिवार को पूजा पाठ का अधिकार दे दिया है इसके लिए कोर्ट ने 7 दिन में व्यवस्था करने का आदेश दिया है बता देगी सोमनाथ व्यास का परिवार साल 1993 तक तैखाने में पूजा पाठ करता था लेकिन उसी समय ततकालिन राज सरकार के आदेश पर तैखाने में पूजा पाठ की व्यस्था बंद कर दी गई थी हिंदू पक्षन व्यास जी के तैखाने में पूजा पाठी एजाज़त मांगी थी जिला कोर्ट में सुनवाई के दौरान 17 जनवरी 2024 को जिला प्रशासन ने तैखाने को कबजे मिलिया था ASI सर्वे कारवाई के दौरान तैखाने के साबसफाई हुई थी जिसके बाद अब कोर्ट का इस पर बड़ा फैसला आया है अब जानते हैं कि ज्यानवापी की राह में सबसे बड़ा रोड़ा कौन सा कानून है दरसल हाल ही में आर्के लॉजिकल सर्वे आफ इंडिया यानी ASI ने अपनी साइन्टिफिक सर्वे रिपोर्ट में खाया है कि वाराल असी की ज्यानवापी मस्जित मंदिर को तोल कर बनाई गी थी सर्वे के दौरान मस्जित के अंदर भवे हिंदू मंदिर के आउशेश पाये गए ASI की 849 पेज की रिपोर्ट अदालत में पेश की गई कानूनी जानकार बताते कि हिंदू पक्ष इस रिपोर्ट को सबूत के तोर पर इस्तिमाल कर सकता है लेकिन इसकी राह में कानूनी अर्चने भी है सबसे वड़ा रोड़ा 33 साल पुराना पूजा इस्तल कानून यानि Places of Worship Act 1991 है अब बात करते हैं कि आखिर पूजा इस्तल कानून या Places of Worship Act है क्या ये कब लागू हुआ और लागू करने की जरूरत क्यों पड़ी Places of Worship Act या पूजा इस्तल कानून साल 1991 में बना उस वक्त केंदर में कॉंग्रेस की सरकार थी और पीवी नरसिमा राओ प्रधान मंत्री हुआ करते थे इस कानून के मुताबिक 15 अगस्त 1947 से पहले भारत में जिस भी धर्म का जो पूजा सलता उसे किसी दूसरे धर्म के पूजा इस्तल में बदला नहीं जा सकता अगर कोई ऐसा करने का प्रयास करता है तो उसे 3 साल तक की जेल और जुर्माना हो सकता है अब सवाल यह कि आखिर पूजा इस्तल कानून बनाने के जरूरत क्यों पड़ी दरसे इसके वज़े श्री राम जन्मुमी आंदोलन से जुड़ी है साल 1990 के दशक में आंदोलन चरम पर था लाल कृष्ण आडवानी रथ यात्रा लेकर अयोध्येग ले रवाना हुए लेकिन उन्हें बिहार में गिरफतार कर लिया गया केंदर की वीपी सिंग की सरकार गिर गई और चंडर शेखर प्रधान मंतरी बने हालांकि चंडर शेखर की सरकार भी जादा दिन टिक नहीं पाई नय सिरे से चुना हुए और कॉंग्रे सत्ता में आई पीवी नरसिमा राव प्रधान मंतरी बने लेकिन मंदिर अंदोलन बढ़ता ही जा रहा था अयुद्या के लावा देश में और कई जगहों पर सामपरदा एक सद्भाव बिगलने का खतरा था सरकार ने इस विवाद पर विराम लगाने के लिए कानूनी रास्ता खोजना शुरू किया और उसकी खोज पूजा इसल कानून पर जाकर खत्म होई कांग्रे सरकार ने मंदिर महस्जित विवाद पर विराम लगाने के लिए पूजा इसल कानून बना दिया इस कानून में 15 अगस 1947 की डेट कट आफ के तोर पर तै कर दी गई साल 1991 में जब यह कानून लाया गया तब विवादित बाबरी धाचे का मामला न्यायले में लंबित था इसलिए बाबरी को इस कानून से छूट मिल गई हाला कि अगले साल यानि 1992 में विवादित बाबरी धाचे को ध़स्त कर दिया गया सुप्रीम कोट में दशकों तक मामला चला आखेर कर 2019 में उच्टम न्यायले ने हिंदू पक्ष के हक में फैसला दिया साल 1991 में जब कानून पास हो गया था इक बर अब भी कानून पर सवाल उठाता रहा है उनका कहना है कि साल 1947 से ठीक पहले तमाम पूजा सल तोड़े गए उन्हें दूसरे धर्म के पूजा इसल में तब्दिल कर दिया गया ऐसे में 15 अगस 1947 सा कट आफ तारकिक नहीं है इस खबर को लेकर आपका क्या कहना है हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसे ही खबरों के लिए बने रही है न्यूस एटिन इंडिया ओरिजनल्स के साथ